हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the magician and the turning point. और देखिए, the turning point का कार्ड कहीं रिटर्न की बात करता है, नए साइकिल की बात करता है, चीज़ों को बेटर करने की या फिर इम्प्रूव करने की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए, जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ को छोड़ के आप आगे बढ़े, और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए पुरानी जॉब हो सकती है, कुछ लोगों के लिए पुराना कुलीग हो सकता है, कुछ लोगों के लिए पुराना प्रोजेक्ट, पुरानी टीम, पुराने काम करने का तरीका, या फिर कोई भी पुरानी चीज़ अगेन जिसको छोड़ के आप आगे बढ़े उसके पास ही आप वापस जाना चाह रहे हैं, नए तरीके से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, या फिर कोई नई बिगनिंग हो रही है या फिर कोई नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड चीज़ों को इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, कहीं you know better करना चाह रहे हैं। और बहुत ज़बरदस्त एक फोकस, बहुत ज़बरदस्त एक कंसंट्रेशन अपने गोल, अपने मकसद के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और उसी डायरेक्शन में एक कॉन्फिडेंटली एक्शंस, इनिशिएटिव्स भी आप लेते हुए दिख रहे हैं।
अगर कुछ चीज़ों को मैनिपुलेट करना पड़े या फिर डिप्लोमेटिकली भी चलना पड़े तो उसके लिए भी आप रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी रिसोर्सेज आपके पास हैं आप सबको यूज़ भी करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, यानी कि नॉलेज है, स्किल है, मनी है, पैसा है, फ्रेंड सर्कल है, कनेक्शंस हैं, या फिर से मैं कहूँगी जो भी रिसोर्सेज आपके पास हैं आप सबको यूज़ करके अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना भी चाह रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, हो सकता है कि कोई ऐसा इंसान है जो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपके साथ डिप्लोमेटिकली चल रहे हैं, और अगर ऐसा आप लिब्रास पाएँ तो ज़रूर थोड़े से कॉशियस, थोड़े से कॉन्शियस रहें। अदरवाइज़ देखिए द मैजिशियन का कार्ड अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ के आने की बात करता है और आपकी तरफ से बहुत एक एक्टिव एनर्जीज़ हैं जहाँ पे जो भी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आप उनको ग्रैब कर रहे हैं, अवेल कर रहे हैं, और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of pentacles and the taming power of the great. तो देखिए taming power of the great का कार्ड भी कहीं सेल्फ डिसिप्लिन की बात करता है, will power determination की बात करता है, अपने पोटेंशियल को, अपनी स्किल्स को रियलाइज़ करने की बात करता है। तो पर्सनल फ्रंट में भी कहीं देखिए मैजिशियन वाली एनर्जीज रखने की ज़रूरत है या फिर आप लिब्राज रख रहे हैं। और देखिए कहीं इसी will power determination के साथ अगेन आप अपने गोल को परस्यू करना चाह रहे हैं। थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें या फिर मनी, पैसा आपके लिए इस वीक काफ़ी अहम है या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड गेन हो रहा है और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी हो सकता है आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। कुछ लिब्रास के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी को गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग आप दे रहे हैं या फिर किसी से गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस आप ले रहे हैं। और देखिए बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। लेकिन देखिए जो लोग लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए, कुछ लोगों के लिए, मैं फिर से कहूँगी, मैं यहाँ पे सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कुछ लोगों के लिए लव ट्रायंगल भी रह सकता है, थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस भी रह सकती है और ये थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है, आपका फैमिली मेम्बर, आपके पार्टनर का फैमिली मेम्बर। और देखिए ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कुछ नहीं होगा, बट हाँ छोटी मोटी इस तरीके की चीज़ें भी रह सकती हैं। ओवरऑल देखिए मनी, पैसे से रिलेटेड या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड अगेन एक फ़ायदा रह रहा है या फिर इन पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इक्लिप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है conclusions are within reach. तो जिस भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे और आपको ऐसे लग रहा था कि भाई you know outcome ही नहीं आ पा रहा है, रिज़ल्ट आपको नहीं मिल रहा है, तो ये कार्ड कहता है कि वो चीज़ you know conclude होने वाली है, आप उसको बहुत जल्दी कंप्लीट करेंगे, या मैं कह सकती हूँ कि उसी कंप्लीशन के आप बहुत नज़दीक हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लियो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑरेंज कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।